मुश्कार दोस्तों स्वागत है आपका जेपीज अजिरवधिक फार मैसी में हमने जैसे कि आपको पिछली वीडियो में बताया था कि कैसे कंबूचा बनाते हैं अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं निचे लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में आप वहां पे जाके देख सकते हैं कि कैसे कंबूचा बनाते हैं ठीक है आफ्टर वन वीक हमारी कंबूचा टी रैडी हो चुकी है यह मैंने शान के रख लिए और यह आप इस तरह की एक बोटल ले सकते हैं ठीक है और यह बोटल के अंदर हम रस डालेंगे जो हमने निकाला हुआ दो चम्मा चादर का रस ठीक है तो यह हम डाल देंगे इसके अं आप ऐसे ही पी सकते हैं इसको अगर आप फ्लेवर देना चाहते हैं तो फ्लेवर भी दे सकते हैं ठीक है अद्रक का दे सकते हैं अजवायन का और वी कोई किसी भी फ्रूट का फ्लेवर भी दे सकते हैं ठीक है अगर आप और वी फ्लेवर इसमें एड़ करवाना चाहते है आप हमें बता सकते हैं कि और कमेंट कर श में उसके आपार किए आपिद्धू पूरा वीडियो भनाने RACH Pображ casung और इसको बनाता ही तो अभी जैसे हमने इसके अंदर कंबुचा टी भी डाल दे और अदर का रस भी डाल दियुक्त तो हमने इसको ऐसे बंद करके तीन दिन के लिए रख देना इसको ठीक है ना आफटर जैसे आफटर टू डे आप इसको फिर निकाल के आप भी सकते हैं इसको काफी अच्छा टेस्ट आता है इसका और इसके काफी सारे फायदे हैं जितने भी पेड के रिलेटेड बिमारियां पेशेंट परिशान हैं तो वो इसको रेडुर्य ले सकते हैं ये रिफ्य रख्ता है ठीक है यह रिच प्रोवाइटिक है और नजेचरल है काफी ठीक ना रntyटरत का बनाया हुआ ये इसको एसको सकते हैं और अपनी हेल्ट को इंप्रोब कर सकते हैं जो बिलकुल ठीक है व तो इसे हमारी क्याय कि ही थाथ करना चाहते हैं तो अगर आप पर्चेज करना चाहते हैं कंभुचा स्कूबी आल ओवर इंडिया पर निचे आपको नंबर दे देंगे आप वहाँ पर जाके contact कर सकते हैं ठीक है अगर आप किसी और topic के उपर kombucha topic के उपर related आप वीडियो बनवाना चाहते हैं तो वो भी हम आपको बना देंगे निचे आप comment में लिख देना कि हमें इस topic के उपर वीडियो चाहिए तो हम उपर वीडियो भी ready कर देंगे और thanks for watching